Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी टीम एक मिशन चला रही है जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें कक्षा 10वीं और 12वीं के ऐसे क्वेश्चंस जो कि पूछे जाने वाले हैं, यानी आने, आपके आने वाले एग्जाम्स में पूछे जाने वाले हैं, ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं, जिसके थ्रू आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आ सकते हैं, आप टॉप कर सकते हैं। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। आज हम वही फिर से स्टार्ट करने वाले हैं, ये है सेकेंड पार्ट। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं एमसीक्यूज। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, in the poem Sumba's adventure the words fences, gates and walls refer to. यहाँ पे जो पोएम है सुम्बा's एडवेंचर, इस पोएम में कुछ वर्ड्स आए हैं जैसे फेंसेस, चार दीवारी है, गेट्स है, वॉल्स है, ये क्या रेफर करते हैं? तो ऑप्शन ए दिया है अपॉर्चुनिटीज, ऑप्शन बी दिया है बैड लक, ऑप्शन सी दिया है golden chance and option D दिया है challenges. So which will be correct answer? इनमें से ऑप्शन डी सही होगा, चैलेंजेस, ये ऑप्शन सही होगा। और ये जो वर्ड्स है फेंसेस, गेट्स एंड वॉल्स, ये क्या रेफर करते हैं? चैलेंजेस को रेफर करते हैं। Now let's see the next question. Our next question is, as Blenkinsop walked into class, the teacher said, late again Blenkinsop. The use of the word again shows that the teacher was. अब जो बेंकिनसॉप नाम का लड़का है वो चलते हुए स्कूल जाता है, लेट हो जाता है, तब टीचर कहते हैं फिर से लेट हो गए बेंकिनसॉप। इट मीन्स जब वो टीचर ऐसा वर्ड कहते हैं लेट अगेन, तो ये जो लेट अगेन है, अगेन जो वर्ड है वो क्या शो करता है? टीचर उस समय टीचर जो थे उनकी जो भाव था, उनका जो एक्सप्रेस एक्सप्रेशन था वो कैसा था? मीन्स डिसअपॉइंटेड, ऑप्शन बी दिया है सरप्राइज्ड, ऑप्शन सी दिया है एनोएड एंड ऑप्शन डी दिया है अनहैप्पी। सो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? उनके जो टीचर थे वो कैसे थे? तो उस समय वो नाराज थे, एनोएड थे, काफी नाराजगी भाव व्यक्त कर रहे थे अगेन करके। तो ये सारी चीजें, यानी option C will be the correct answer. ठीक है, अब जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हो, जो भी चीज़ें आप सीख रहे हो, उन चीज़ों को आप अपने माइंड में इमेजिन करिए, क्योंकि इमेजिनेशन में काफ़ी शक्ति होती है। क्योंकि आप जब इमेजिन करेंगे तो ये जो चीज़ें हैं वो अच्छे से याद रहेगी। जैसे मैंने कहा टीचर, तो आप टीचर को इमेजिन करिए। जैसे मैंने कहा बेंकिनसॉप नाम का कोई लड़का है जो लेट से आया है, तो उनको टीचर डांट रहे हैं, फिर से लेट हो गए। तो इन चीज़ों को आप क्या करिए, अपने माइंड में इमेजिन करिए, क्योंकि ऐसा अगर आप करेंगे तो आप चीज़ों को भूलेंगे नहीं। तो हर क्वेश्चन को आप ऐसे इमेजिनेशन के थ्रू समझिए ताकि आपको ये चीज़ें एग्जाम के समय भी याद रहे और एग्जाम के बाद भी याद रहे। Now let's see the next question.
Author's Daddy's enduring script, younger sister Anuradha became what? Daddy's enduring script, इस लेसन में जो ऑथर है, ऑथर की जो छोटी बहन है अनुराधा, वो क्या बनी? तो ऑप्शन ए दिया है मैथमेटिक्स टीचर, ऑप्शन बी दिया है जर्नलिस्ट, ऑप्शन सी दिया है marketing professional and option D engineer. तो वो क्या बनी, अनुराधा क्या बनी? तो वो बनी मार्केटिंग प्रोफेशनल। और जो ऑथर है वो क्या बनी? वो बनी mathematics teacher. Okay, now let's see the next question. How much did Jack and Jill pay to get a car? Jack और जिल ने कार को प्राप्त करने के लिए, कार को खरीदने के लिए इंस्टॉलमेंट के तौर पे, डाउन पेमेंट के तौर पे कितना पे किए? तो ऑप्शन ए दिया है फाइव पाउंड्स, ऑप्शन बी दिया है ten pounds and option C दिया है five hundred pounds and option D दिया है two thousand pounds. So which will be the correct answer? इनमें से कौन सा आंसर सही हो, कौन सा ऑप्शन सही होगा? इनमें से ऑप्शन ए सही होगा, यानी फाइव पाउंड्स। ओके, फाइव पाउंड्स वो दिए हुए थे। फाइव पाउंड्स, पाउंड्स क्या होता है? जैसे भारत में रुपया मुद्रा चलता है, रुपया पैसा, तो वैसे ही ये विदेश की, विदेश की मुद्रा है जहाँ पे पाउंड चलता है। जैसे हम रुपये पैसे से गिनते हैं तो वहाँ पे पाउंड से गिना जाता है, तो यहाँ पे फाइव पाउंड्स ये करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, when the king allowed her to join the panel, the audience, जब किंग uh, ने उस लड़की को पैनल uh, को ज्वाइन करने के लिए उन्होंने अलाउ किया, तब ऑडियंस का क्या रिएक्शन था? ऑप्शन ए है felt happy and cheered the king, option B दिया was not sure of worthiness, option C दिया है left the venue in protest and option D दिया है none of these. So which will be correct option? इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? इनमें से ऑप्शन बी सही होगा, not sure for her worthiness. लोगों को उनकी योग्यता पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था। Now let's see the next question. The teacher remarked that makes four grandmothers this term. This means that Blenkinsop. Teacher ने रिमार्क किया, क्या किया कि इट मीन्स तुम्हारे चार ग्रैंडमदर्स थे या चार ग्रैंडमदर्स हैं। ये जो टर्म है दिस मीन्स, इसका मतलब Blenkinsop had four grandmothers, option A में है, ऑप्शन बी में had four excuses, option C है had been late four times and option D दिया है had been absent four times. So which will be the correct option? इनमें से ऑप्शन बी सही होगा कि बेंकिनसॉप के पास चार बहाने थे। Now let's see the next question. A quality that the speaker truly own is. यहाँ पे जो लेसन है उसमें बताया गया कि जो स्पीकर का खुद का एक गुण है वो कौन सा है ट्रूली।
उनका स्वयं का है। तो ऑप्शन ए दिया a heart that beats for other, option B दिया है joys and sorrows it shares, option C दिया है a mind that looks beyond and option D दिया है all of these. So which will be the correct option? इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? इनमें से ऑप्शन डी सही होगा, ऑल ऑफ दीज। ये सारी चीजें उनके, अ, खुद के गुण हैं। एक हृदय जो दूसरों के लिए धड़कता है, एक जॉय और सारो जिसे वो शेयर करते हैं, और एक माइंड जो कि लुक्स बियॉन्ड, जो कि, अ, परे, सं-, समाज से परे देखते हैं। तो ये उनके खुद के गुण हैं। Now let's see the next question. Daddy was blank before passing his freelance writing. Daddy's enduring script में जो डैडी है, ऑथर के जो डैडी है, वो फ्रीलांस राइटिंग स्वतंत्र लेखन से पहले वो क्या थे? तो ऑप्शन ए दिया है एन एक्टर, ऑप्शन बी दिया है a news reader in A I R, option C दिया है a mimicry artist and option D दिया है एन एडिटर। तो वो क्या थे? तो वो थे a news reader in A I R, it means option B सही होगा। और एक्टर उनके फ्रेंड लोग थे। ओके, तो ये चीज़ें करेक्ट है ना। तो आप इन चीज़ों को आप जो है इमेजिन करते जाइए और फटाफट ऐसे आंसर आप अभी बताइए, ठीक है। ऑप्शन 9 है, अ, क्वेश्चन नंबर 9 है, how much did Aunt Jane give Jack and Jill as their wedding present. यहाँ पे, अ, पूछा जा रहा है कि जो आंट जेन है, आंट जेन जो है वो जैक एंड जील की शादी के समय उन्हें, अ, कितने रुपए का चेक दिया हुआ था, प्रेजेंट दिए हुए थे। तो ऑप्शन ए दिया है 100 पाउंड्स, ऑप्शन बी दिया है 10 पाउंड्स, ऑप्शन सी दिया है two, two pounds and option D दिया है 200 पाउंड्स। सो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? इनमें से ऑप्शन डी सही होगा। वो वेडिंग के टाइम पे वो कितना प्रेजेंट दिए थे? टू थ-, अ, 200 पाउंड्स दिए हुए थे। और उनको क्या लगा बाद में, उनको जब वो देखी तो उनको लगा 2000। क्यों लगा? क्योंकि जब वो उनके घर जाती है, आंट जेन जब जाती है तो कई सारी चीज़ें देखती है, कार देखती है, बड़ा सा बंगला देखती है, फ्रिज और फर्नीचर सुंदर सुंदर, तो इन सारी चीज़ों को देखती है तो उनको ऐसा लगता है कि मैंने गलती से 200 की जगह पे 2000 का चेक तो नहीं दे दिया था, जिसकी वजह से उन्होंने ये सारी चीज़ें खरीदी हुई हैं। तो ऐसा उनको लगा, लेकिन एक्चुअल में ये आंसर सही होगा 200 pounds. Next question, what creature Sumba does not imagine in the poem. Poem में, सुम्बा's एडवेंचर नाम के पोएम में सुम्बा किस चीज को वो इमेजिन नहीं करती है, कौन से जानवर को इमेजिन नहीं करती है? ड्रैगन, ऑप्शन ए दिया है ड्रैगन, ऑप्शन बी दिया है टाइगर, ऑप्शन सी दिया है वॉल्व्स एंड ऑप्शन डी दिया है बियर्स। तो ऑप्शन ए ड्रैगन को वो इमेजिन करती है, वॉल्स को भी इमेजिन करती है और बियर्स को भी इमेजिन करती है। टाइगर को इमेजिन नहीं करती है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। Now let's see the next question. Kailash Satyarthi was awarded the Nobel Prize for. Kailash Satyarthi को नोबेल प्राइज दिया गया किस वजह से? ऑप्शन ए दिया लिटरेचर की वजह से, ऑप्शन बी दिया physics, ऑप्शन सी दिया पीस एंड ऑप्शन डी दिया है economics. So which will be the correct answer? इनमें से ऑप्शन सी सही होगा, पीस, यानी उन्हें शांति के लिए नोबेल प्राइज जो है अवार्ड किया गया। Now let's see the next question. Ibn Battuta's first journey was, Ibn Battuta की जो फर्स्ट यात्रा थी वो थी, ऑप्शन ए दिया है अल्जीरिया, ऑप्शन बी दिया लीबिया, ऑप्शन सी दिया है holy city Mecca and option D दिया है Egypt. So which will be the correct answer? Option C will be the correct answer, holy city Mecca. उनकी फर्स्ट यात्रा होली सिटी मक्का से मक्का में हुई थी। Now let's see the next question. Authors Daddy's enduring script, daddy's name was, ये जो लेसन है डैडीज एंड्यूरिंग स्क्रिप्ट, इस लेसन में डैडी का नाम क्या है? तो उनका नाम क्या था? ऑप्शन ए दिया गणेशन, ऑप्शन बी दिया है नागरकोइल के पद्मनाभन, ऑप्शन सी दिया है नागेश एंड ऑप्शन डी दिया है Harper Lee. So which will be the correct answer? Option B will be the correct answer, Nagercoil K Padmanabhan, ये डैडी के नाम थे एंड गणेशन एंड नागेश ये उनके फ्रेंड थे जो कि कॉमेडियन थे, एक्टर थे। Now let's see the next question. The invitation was from, invitation कहां से था? ऑप्शन ए दिया है फ्रॉम किंग, ऑप्शन बी दिया है एकेडमी, ऑप्शन सी दिया है स्कूल एंड ऑप्शन डी दिया है स्कॉलर्स। सो, जो इनविटेशन था वो कहाँ से था? वो इनविटेशन था किंग की ओर से, क्योंकि जो किंग थे, राजा थे, वो संसार के नॉलेज को एक बुक में संकलित करना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने संसार के जितने भी स्कॉलर्स थे उनको उन्होंने इनविटेशन दिया हुआ था। So option A will be the correct answer. Now let's see the next question. Which game is not played by the children in the poem including all my friends? यहाँ पे कहा जा रहा है कि इंक्लूडिंग माय ऑल फ्रेंड्स, इस लेसन में चिल्ड्रन के द्वारा कौन सा गेम नहीं खेला जाता है? ऑप्शन ए दिया है hide and seek, option B दिया है क्लाइंबिंग ट्रीज, ऑप्शन सी दिया है riding bikes and option D दिया है musical chair. So which will be the correct answer? Option D will be the correct answer, musical chair. यही गेम वो नहीं खेले हैं, नहीं खेलते हैं। बाकी जो चीज़ें हाइड एंड सीक, लुका छिपी का खेल है, पेड़ों पे चढ़ना, क्लाइंबिंग ट्रीज है, राइडिंग बाइक्स, बाइक राइड करना, ये सारे गेम वो खेलते हैं, बच्चे खेलते हैं। Now let's see the next question. Why did Aunt Jane refuse to lie down on the bed? She didn't lie down on the bed because.
यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो आंट जेन है वो बेड पे लेटने के लिए मना कर देती है। क्यों मना कर देती है? She didn't lie down on the bed because, और वो बेड पे लेटती भी नहीं है। क्यों नहीं लेटती? क्योंकि जैक एंड जिल जो है बार बार कहते हैं कि आप लेट जाइए, आराम करिए, लेकिन वो नहीं मानती। क्यों नहीं मानती है? तो ऑप्शन ए दिया है she was angry with Jack and Jill. Option B दिया है the bed did not belong to Jack and Jill. Option C दिया है she was in the hurry to leave the house of Jack and Jill, and option D दिया she was happy with Jack and Jill. So which will be the correct answer? Uh, option B, the bed, the bed did not, ये बेड है, the bed did not belong to Jack and Jill, क्योंकि जो बेड थे, जो बिस्तर थी, जो बिस्तर था वो जैक एंड जिल का नहीं था, उनकी कोई भी चीज़ें उनकी नहीं थी, यहाँ तक कि कार है, घर है, बंगला है, यहाँ तक कि उनका जो बच्चा, उनकी जो बेबी है वो भी उनका नहीं था। तो इसी वजह से वो बेड पे लेटने से मना कर देती है। Now let's see the next question. I don't care for your dirty school, Swaminathan muttered these words because. Swaminathan को जब स्कूल से बाहर निकाला जाता है, उसको जब ह्यूमिलेट किया जाता है हेड मास्टर के द्वारा, तब वो एक शब्द कहते हुए चला जाता है, कुछ वर्ड कहते हुए चला जाता है, बड़बड़ाते हुए चला जाता है। और वो क्या था कि मुझे आपके गंदे स्कूल की कोई परवाह नहीं है, कोई परवाह नहीं है, ऐसा करते हुए वो बड़बड़ाते हुए चला जाता है। तो यहाँ पे these words because वो ऐसा क्यों करता है, क्यों वो बड़बड़ाता है ऐसा? तो ऑप्शन ए दिया है the school was untidy, option B दिया है he loved to stay home, option C दिया है he was humiliated by the headmaster, and option D दिया है he had found a better school for himself. तो आंसर तो मैंने बता ही दिया है पहले से ही कि उसे हेडमास्टर के द्वारा क्या किया जाता है, ह्यूमिलेट किया जाता है, काफ़ी अपमानित किया जाता है। तो ऑप्शन सी ही सही होगा, he was humiliated by the headmaster. Okay, now let's see the next question. By and see, by and see what I can see, the author wants to say. इसके द्वारा and see what I can see, इसके द्वारा जो ऑथर है वो क्या कहना चाहते हैं? तो ऑप्शन ए दिया है I will explore as much as I can, option B दिया है I will look beyond my well as far as far as I can, option C दिया है I want to see the road across the wall, and option D दिया I will do as everyone can do. So which will be the correct answer? Option A will be the correct answer. I will explore as much as I can. ये जो है and see what I can see, यानी I will explore, मैं खोजूंगा जितना मैं खोज सकता हूँ, as much as जितना उतना, ठीक। तो ये ऑप्शन ए सही हो, सही होगा। Next question, the day before the punishment was given by the headmaster Swaminathan <clears throat> यहाँ पे पनिशमेंट से एक दिन पहले, हेडमास्टर के द्वारा पनिशमेंट से एक दिन पहले स्वामीनाथन ने क्या किया था? ऑप्शन ए दिया है was not present in the school, option, uh, B दिया है, ये बी है, ये सी है, left the school after lunch, और ऑप्शन सी दिया है broke the panes of the ventilation, and option D दिए, डी दिया है had a fight with friends. तो उसने क्या किया था, स्वामीनाथन ने एक दिन पहले, सजा मिलने से एक दिन पहले उसने क्या किया हुआ था, उसने किया हुआ था, ये ऑप्शन सी सही होगा, broke the panes of the ventilation, कि उसे, अ, क्या आरोप लगाया गया था, उसे मीन्स उसने क्या किया था, उसने ये किया था कि उसने खिड़की के जो कांच होते हैं, ठीक है, तो उसे उसने क्या किया था, पेन्स को तोड़ा हुआ था। Now let's see the next question. Our next question is what did Jack intend to do with the 10 pounds cheque? यहाँ पे what did Jack and, uh, Jack intend, जो जैक है वो क्या इच्छा करता है, क्या इंटेंड करता है उस 10 पाउंड्स का। अब ये जो 10 पाउंड्स है, 10 पाउंड्स को किसने दिया था, 10 पाउंड्स को आंट जेन ने दिया हुआ था, मीन्स चेक दिया था। तो वो क्या इच्छा करता है, उस 10 पाउंड्स का क्या करने की सोचता है, तो वो सोचता है, ऑप्शन ए दिया है he wanted to pay off the instalments to the doctor, option B दिया है he wanted to pay off the instalments for the houses, option C दिया है he wanted to pay off the instalments for the car, option D दिया है he wanted to pay off the instalments for the furniture. So which will be the correct answer? इनमें से वो किस चीज़ के इंस्टॉलमेंट के लिए वो सोच रहा होता है, इच्छा करता है, तो वो अपने कार के लिए। तो he wanted to pay off the instalments for the car. तो कार के इंस्टॉलमेंट के लिए वो सोचता है कि हाँ 2 महीने के लिए हो जाएगा, यानी 2 महीने का जुगाड़ हो जाएगा, तो ये वो सोचता है, यानी वो इस चीज़ की वो इंटेंड करता है, इच्छा करता है। Okay, now let's see the next question. The girl did not agree to her mother's view that girl should. यहाँ पे जो गर्ल है वो एक बात पे अग्री नहीं थी, किसके एक बात पे, अपनी माँ की एक बात पे अग्री नहीं थी। वो कौन सी बात थी, दैट गर्ल शुड, गर्ल को करना चाहिए, इस बात पे वो अग्री नहीं थी। तो ऑप्शन ए दिया है learn to cook, option B दिया है do household chores, option C दिया है marry at a certain age, and option D दिया है learn how to run the house. So इनमें से वो कौन से बात पे अग्री नहीं थी, इनमें से वो option C marry at a certain age, एक एज पे शादी करना, इस बात पे वो अग्री नहीं थी, क्योंकि उनकी माँ जब कहती है कि तो, अ, हर एक व्यक्ति तो शादी करते हैं, हर कोई शादी करते हैं इस दुनिया में, तो तुम भी शादी कर लो, तो वो कहती है कि ऐसा नहीं, ये एक्चुअल रीज़न नहीं है, हर कोई शादी करे इट मीन्स ऐसा थोड़ी है कि मैं भी शादी करूंगी, तो वो इसी बात पे वो अग्री नहीं होती है। Okay, so option C will be the correct answer, uh, correct answer. So इस तरह से आज हमने 21 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कंप्लीट कर लिए हैं, और ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि कई बार आए हुए हैं, कई बार एग्जाम में आए हुए हैं।
और हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में आपके लिए भी आ जाए। तो आप अच्छे से प्रिपेयर करिए, अच्छे से इमेजिन करिए और वीडियो को बार-बार देखिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ताकि आप तो टॉप में आएंगे, साथ ही साथ आपके दोस्त भी टॉप में आए। आप चाहते हो ना आपके दोस्त भी टॉप में आए, तो अपने दोस्तों को, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, क्योंकि यदि आप अपने दोस्तों के पास शेयर नहीं करते हैं, हो सकता है कि आपके दोस्त फेल हो जाए, तो आपकी जो दोस्ती है उन दोस्ती में क्या हो जाएगी, दूरी बढ़ जाएगी। तो इसीलिए आप जो वीडियो है उसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करिए, ताकि आने वाले हमारे और वीडियोस रहेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस रहेंगे, बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस रहेंगे, उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। सो इस तरह से मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।